कहने को हम लोग ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हैं, हम लोग अपने खाने पीने को लेके बहुत कॉन्शियस हो गए हैं, बहुत चूजी हो गए हैं, लाइफस्टाइल चेंज हुई है तो अपने आप को मेंटेन रखने के लिए बहुत आगे बढ़ चुके हैं। रेगुलर एक्सरसाइजेस भी करते हैं, जूसेस, फ्रूट सबका इंटेक भी करते हैं। तो जाहिर सी बात है हम लोग को होना चाहिए बहुत ही ज़्यादा एक्टिव, कहीं से भी हम लोग को थकावट फील नहीं होनी चाहिए। लेकिन हो रहा है इसका बिल्कुल उल्टा। अपना पूरा ध्यान रखने के बावजूद, पूरा कॉन्शियस रहने के बावजूद भी आज हम लोग होते जा रहे हैं धीरे धीरे Fatigue का शिकार। Fatigue यानी लगातार हम लोग जा रहे हैं सुस्ती की ओर बढ़ रहे हैं, थकावट फील करते हैं, लेथार्जीनेस, ड्राउजीनेस फील करते हैं। तो क्या है इसके कारण? या क्या सिर्फ अपने आप को प्रॉपर डाइट ले लेने से, रेगुलर एक्सरसाइज कर लेने से ही आपकी ये प्रॉब्लम दूर हो सकती है? आज कॉल फॉर केयर में हम बात करेंगे Fatigue के ऊपर और हमारे साथ आप सभी को कलर थेरेपी के थ्रू प्रेशर पॉइंट्स बताने के लिए हैं doctor Ajay Mishra ji. Doctor Mishra, welcome to the show.
Thank you. नमस्कार दर्शकों।
Fatigue की जहां हमने बात करी, कहने को लाइफस्टाइल चेंज हो गया है।
जी।
पहले के ज़माने में और आज के ज़माने में लोग कहते हैं कि हम ज़्यादा कॉन्शियस हैं अपने को लेके, बच्चों को लेके, सब कुछ स्मूथ चल रहा है ताकि बच्चा या हम लोग खुद एक्टिव बने रहे, बट स्टिल बिल्कुल अपोजिट कंडीशंस बनी हुई हैं। लोग उसके बावजूद Fatigue यानी थकावट का शिकार हो रहे हैं। क्या रीजंस हो सकते हैं?
देखिए, सबसे पहले तो मेंटल है ये, मेंटल Stress होता है जो, वो आपको Fatigue की तरफ ले जाता है।
जी।
तो मानसिक रूप से अगर आप शांत हैं तो कितना भी कार्य करते रहिए आपको दिक्कत नहीं आएगी।
बिल्कुल।
लेकिन अगर मानसिक रूप से गड़बड़ होकर के टेंशन ले करके हर काम को भार समझ करके करना, तो आपको Fatigue होगा।
जी। एग्जैक्टली।
प्लस उसके साथ कई और चीज़ें हैं, जैसे कुछ ऐसे जॉब्स हैं जहाँ पर आपको ये होना ही है और रेस्ट नहीं मिलता, आठ घंटे लगातार आप काम कर रहे हैं, या प्रकृति, यस, प्रकृति के विपरीत रात को सोने का है तो रात को काम कर रहे हैं, दिन में सो रहे हैं, तो ये भी एक कारण है।
जी। जी। ओवरबर्डन या प्रेशर है। एग्जैक्टली। जी बिल्कुल, नाइट शिफ्ट का फैशन भी बहुत ज़्यादा आगे बढ़ता जा रहा है, तो जाहिर सी बात है अपने लिए एक जो टाइम होता है वो नहीं मिल पाता।
जी। हम्म हम्म।
Doctor मिश्रा, क्या हम लोग कह सकते हैं fatigue can be in two sides, it can be mentally, it can be physical also?
Yes.
तो अगर हम बात करते हैं फिजिकल Fatigue पे, अगर हम आते हैं, बॉडी में पेन सबसे पहला सिम्टम जो माना जाता है Fatigue का, थकावट फील हो रही है, शरीर काम नहीं कर रहा, ये जनरल भाषा होती है कि आज कुछ करने का मन नहीं है, शरीर हमारा साथ नहीं दे रहा।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो क्या है प्रेशर पॉइंट्स जिनकी वजह से वो थकावट हम दूर कर सकते हैं?
बहुत इजी है और इसको आप पहले जैसे रेड कलर ले लें और रेड कलर को अपने इंडेक्स फिंगर में ये यहाँ पर लगा लें।
जी। फाइन। ओके।
दोनों हाथ के इंडेक्स फिंगर में इस जगह पे आप रेड कलर लगा लें और इसके बाद ब्लैक कलर ले लें
जी। ओके।
और वो मिडल फिंगर में आपको ये जॉइंट के पास लगाना है यहाँ पर।
फाइन।
ये सेंट्रल लाइन से थोड़ा बाहर की तरफ हो, बस इतना ध्यान रखें।
हाँ जी। ओके।
ऐसा दोनों हाथों में कर लेने से, एक रेड कलर और एक ब्लैक डॉट ये लगा लेने से आप देखेंगे कि जो आपको Fatigue की प्रॉब्लम है या काम में मन नहीं लग रहा है या बॉडी में पेन है, ये उस वक्त आपको चला जाएगा ये।
जी। जी। ओके, वैसे भी red and black makes a good combination, तो ये कॉम्बिनेशन वैसे भी कोई भूलेगा नहीं। सिर्फ रेड और ब्लैक कलर को याद रखना और फिंगर्स को ध्यान रखना है कहाँ पे आपको पॉइंट आउट करना है, तो थकावट आपकी दूर हो जाएगी, साथ साथ अगर काम में मन नहीं लग रहा है तो कहीं ना कहीं वो इन्वॉल्वमेंट भी वापस आपका इंक्लूड हो जाएगा आपके अपने काम में। बात करते हैं, रेखा जी हमारे साथ जुड़ी हैं पुणे से। जी रेखा बताएं।
नमस्कार आप दोनों को।
जी नमस्कार, बताएं।
मैडम मेरे दो क्वेश्चंस है। एक तो मेरा चौदह साल का भतीजा उसको ओसीडी हुआ है।
जी।
और दूसरा जो Fatigue के बारे में बात कर रहे हैं तो those who are suffering from menopausal problems at 45 and 50 they suffer from CFS.
जी। Okay. Fine. Okay.
So what are the points for that?
Fine.
Thank you so much.
जी रेखा जी।
हाँ, तो रेखा जी ऐसा है कि जैसे मेनोपॉजल सिंड्रोम जो है, तो महिलाओं के लिए ये बहुत ज़रूरी होता है उस समय कि ये हार्मोनल चेंजेस को ठीक से टैकल करें।
जी।
और कभी-कभार दवाएं बहुत ज़्यादा लेनी पड़ती हैं या फिर आपको हैवी ब्लीडिंग होती है, हॉट फ्लशेज आते हैं।
जी।
ऐसे टाइम में बहुत ईजी ट्रीटमेंट हम आपको बता रहे हैं। और again it is red and black, so खास करके आप फीमेल में ये इंडेक्स फिंगर में सामने की तरफ एक पॉइंट यहाँ पे लगेगा रेड कलर से,
<laughs> ji. जी।
ये एक पॉइंट हो गया।
जी।
और दूसरा लेफ्ट में आप लगाएंगे, सॉरी ब्लैक कलर से लगाएंगे उसको, मिडल फिंगर में, it is here.
okay. जी।
एक इंडेक्स फिंगर में है और एक मिडल फिंगर में है, राइट इंडेक्स फिंगर में है और लेफ्ट मिडल फिंगर में है
जी। Fine, right has to be red and left has to be black.
Black.
Okay.
ये आपको रेगुलर लगाना होगा। आप देखेंगे जो भी मेनोपॉज के टाइम पे जो भी Symptoms आते हैं उभर करके, जिसमें काफ़ी परेशानी होती है, उन सबसे आपको इससे निजात मिल जाती है।
जी। जी। निजात मिल जाएगा, because generally ऐसा होता है कि इस टाइम पे बहुत ज़्यादा, जैसे अगर हम Fatigue की बात करें तो जनरली इस टाइम पे बहुत ज़्यादा लेजीनेस फील करती हैं फीमेल्स, बहुत काम में प्रॉपरली इंक्लूड नहीं कर पाती हैं अपने आप को।
हम्म, हम्म।
बात करते हैं सुषमा जी यहाँ जुड़ी हैं हमारे साथ दिल्ली से। जी सुषमा बताएं।
नमस्कार मैम, नमस्कार Doctor साहब।
जी नमस्कार, बताएं।
Doctor साहब मैं बहुत टाइम से मुझे लगभग तीन साल हो गए ये पार्किंसन जिसे कंपवात कहते हैं।
जी। ओके।
तीन साल से Doctor साहब मैं दुनिया में मैंने कोई Doctor कोई ट्रीटमेंट नहीं छोड़ा है। मैं सिर्फ ऐसे जी रही हूँ कि मर मर के जी रही हूँ मैं Doctor साहब। मुझे बता दीजिए पॉइंट जो भी हैं और वो रिपीट करके आराम से समझाइएगा।
जी।
मैं ज़रा मेरे हाथ पैर ज़्यादा हिलते हैं तो मैं आराम से ही लिख पाऊँगी समझ पाऊँगी।
ओके। जी। बिल्कुल सुषमा जी, बहुत आराम से आपको बताएंगे, आप प्रॉपरली वो गाइडलाइंस और पॉइंट्स अपने आप में नोट कर लें। जी, पार्किंसन की प्रॉब्लम है पिछले तीन साल से।
देखिए, ऐसा है कि वैसे तो इसका ट्रीटमेंट थोड़ा लंबा होगा और ये पेशेंट टू पेशेंट थोड़ा सा डिफर करता है, फिर भी जो जनरल एक ट्रीटमेंट है जो इसमें काफ़ी लाभ देता है वो हम आपको बता देते हैं।
जी।
अभी आप ब्लू कलर ले लें और मैं एक हाथ पे आपको आराम से बताता हूँ, आप दूसरे हाथ पे भी इसी तरीके से कर लेंगे। एक ब्लू डॉट यहाँ पर लगा लें,
ओके।
इसी तरीके से आप दूसरे हाथ में छोटी उंगली में लगाएंगे।
जी।
इसके बाद
Green colour, light blue, fine,
it's light blue, एक डार्क ब्लू होगा, ये ये लाइट ब्लू होगा। लाइट ब्लू जो है वो कॉर्नर पर लगेगा यहाँ पर।
okay. जी।
फिर येलो कलर ले लें, येलो कलर को आप पीछे की तरफ इसी जो इसी लाइनिंग के अलोंग लगाएंगे, ये यहाँ पर ये येलो लगा लीजिए और ऑरेंज ले लीजिए।
जी। जी। जी।
ऑरेंज कलर को आप ठीक जैसे येलो लगाया वैसे ही इस तरफ ला करके लगा लीजिए।
फाइन।
तो सिंपली आप सिर्फ ये चार पॉइंट यूज़ करके आप देखेंगे काफ़ी आराम आएगा। ये डार्क ब्लू है, फिर इसके साथ ये लाइट ब्लू, बीच में जगह छोड़नी होगी आपको।
जी।
फिर यहाँ पर ये येलो कलर है और ये ऑरेंज कलर है। ये आप दोनों हाथ की छोटी उंगलियों में नीचे के जॉइंट पे लगाते रहेंगे, आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपके जो कंपवात है उसमें कमी आएगी।
Fine. Light blue, dark blue, yellow and orange, these four colours, इनको रेगुलर बेसिस पर दोनों हाथों में उनको लगाना है लास्ट फिंगर पे।
जी बिल्कुल।
फाइन। बात करते हैं, मालती जी हमारे साथ जुड़ी हैं नोएडा से। जी मालती, गुड आफ्टरनून, बताएं।
हेलो हाँ जी good afternoon
जी hello Malti ji, आप थोड़ा सा तेज बोलें, आपकी आवाज़ काफ़ी कम आ रही है।
hello
हेलो जी।
हेलो हाँ जी Doctor साहब नमस्ते। मेरा ये सवाल है कि मेरी एज ट्वेंटी एट है और मेरे को कंसीव करने में प्रॉब्लम हो रही है और मेरी जो डेट है वो मतलब बहुत आती तो रेगुलर है लेकिन बहुत कम फ्लो रहता है।
जी।
तो तो हस्बैंड वाइफ दोनों के लिए कुछ बता दीजिए प्रेशर पॉइंट।
बिल्कुल मालती जी, आपका क्वेश्चन सुन लिया गया और आपका आंसर आपको मिलेगा, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा इंतजार हम सभी को करना होगा और आपको भी करना होगा, because call for care में फिलहाल वक्त है एक बहुत छोटे से ब्रेक का, तो आप सब बने रहिए हमारे साथ।
बहुत ज़्यादा ओवर बर्डन या बहुत ज़्यादा प्रेशर भी Fatigue का एक बहुत बड़ा कारण बन जाता है। कई बार ऐसा होता है कि काम करने में मन तो लगाते हैं, लेकिन उसके आगे कौन से स्टेप्स फॉरवर्ड करने हैं, कौन से और काम करने हैं या उसके अलावा और हमारी क्या प्लानिंग है, वो सोच सोच कर भी हम लोग इतना प्रेशर अपने दिमाग में देते हैं, करंटली जो काम कर रहे होते हैं उस पर भी मन नहीं लगा पाते। And finally the result is कि we are suffering from fatigue. तो इससे कैसे दूर रहना, उसके लिए ये भी ज़रूरी है कि you have to make yourself comfortable और मेंटली अपने आप को थोड़ा सा आराम देने की ज़रूरत है। मालती जी ने ब्रेक में जाने से पहले क्वेश्चन किया था कि she is 28 years of age और कंसीव करने में उनको दिक्कत आ रही है, तो उनके और उनके हस्बैंड के लिए कौन से पॉइंट्स हैं जो ये प्रॉब्लम ठीक हो सके?
देखिए, इसके कारण बहुत सारे हो सकते हैं और अगर आपके और आपके हस्बैंड के सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल हैं और फिर भी आप कंसीव नहीं कर पाते हैं, उसका मैं ट्रीटमेंट बता देता हूँ।
जी।
अदरवाइज़ आप रिपोर्ट्स के साथ हमसे कभी भी मिल लें तो हम आपको पूरा ट्रीटमेंट दे देंगे।
फाइन।
इसके लिए रेड कलर ले लें, आज लगता है रेड और ब्लैक का ही कॉम्बिनेशन चलेगा।
जी।
तो ये इस जगह पर उसको ध्यान से देख लें, हाँ, ये इस सेंटर पॉइंट से थोड़ा सा ऊपर के है, यहाँ पे आप रेड कलर लगा लें और नाभि पे, नाभि से दो उंगली रख करके नीचे जो भी स्थान आएगा, नाभि से दो उंगली के बाद उस जगह पर आप अदरक को किसी तवे पर या गर्म चीज़ पे सेक करके जितना सह सके वहाँ पे सिकाई करें।
सेंटर में। ओके। जी। ओके। ओके। ओके।
एक ये काम करें। दूसरा, ब्लैक कलर से आपको ट्रीटमेंट देना है। ये आपको और आपके हस्बैंड को दोनों को ये सेम ट्रीटमेंट करना होगा। तो वो है ये यहाँ पे ब्लैक कलर,
जी। ओके।
ये दोनों तरफ करेंगे, दोनों हाथ में, एक यहाँ पर रेड डॉट होगा और एक ये ब्लैक डॉट होगा।
फाइन। जी।
तो जिनकी सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल हैं, सब कुछ ठीक है, उसके बाद भी कंसीव नहीं कर पाते हैं तो ये वो शाम को लगा लें, चार छः घंटे लगा रहेगा और उसके बाद ये कंसीव कर जाएंगे।
अगर प्रॉब्लम, जी। एग्जैक्टली, लेकिन फर्स्ट इट डिपेंड्स कि मेडिकली आपकी क्या प्रॉब्लम आ रही है और उसके आपके क्या ट्रीटमेंट्स चल रहे हैं, क्या मेडिसिन आप ले रही हैं, और वो सब कुछ नॉर्मल है और उसके बाद भी still there is a problem कि आप कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, तो डेफिनेटली ये पॉइंट्स आपको हेल्प करने वाले हैं।
बिल्कुल जी।
यहाँ पे मोनिका जी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। जी मोनिका बताएं।
नमस्ते Doctor साहब, मैं ये क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ अपनी बेटी के लिए कि भाई मेरी बेटी को गुस्सा बहुत आता है।
जी।
और दूसरा क्वेश्चन मेरे लिए है कि मेरे स्टमक के नीचे काफ़ी ज़्यादा फैट इकट्ठा होता जा रहा है।
जी। ओके।
अब तक में स्किन में ग्लो नहीं है, अगर ग्लोइंग के लिए कोई प्रेशर पॉइंट है तो प्लीज़ बता दीजिए।
बिल्कुल, जानना चाहूंगी आपकी बेटी कितने साल की है?
मेरी बेटी है साढ़े चार साल की है।
साढ़े चार साल की बेटी। जी, साढ़े चार साल की बेटी है, पर गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, क्या करना चाहिए?
देखिए, बच्चा है छोटा और गुस्सा ज़्यादा आता है तो एक्टिव भी ज़्यादा होगा, तो ऐसे में ज़्यादा ट्रीटमेंट हम अवॉइड करते हैं। फिर भी अगर आप करना चाहें तो लाइट ब्लू कलर लेकर के उसको स्मॉल फिंगर में आप ये यहाँ पे लाइट ब्लू लगा दें बस।
जी।
ये।
ओके।
तो किसी को भी गुस्सा आता हो बहुत ज़्यादा, आपको खुद को आता हो, बच्चे को आता हो, हस्बैंड को आता हो या किसी को भी आता हो, आप ये कलर लगाएँ तो जो एंगर होगा वो धीरे धीरे सबसाइड कर जाएगा।
जी। जी।
और इनके स्टमक के नीचे फैट है तो इनके फैट के लिए ये है कि जिस पैर में जो उंगलियाँ हैं उसमें आपकी जो ये छोटी उंगली के साथ वाली उंगली है, इस पे रेड कलर लगा लें यहाँ पे पूरा पूरा कंप्लीट।
इनके स्टमक के नीचे बहुत ज़्यादा फैट हो गया है। जी। ओके, पूरा कंप्लीट। फाइन।
वैसे भी महिलाओं को आलता लगाया जाता है पैरों में, अगर आप वो लगा करके रखें तो ये फैट नीचे का नहीं बनेगा।
हाँ जी। जी।
वो उसीलिए लगाया जाता था कि एक्स्ट्रा फैट ना बने।
Okay, that is a very good tip and guideline आपने बताई है कि जिनको भी फैट बहुत ज़्यादा हो रहा है स्टमक के नीचे, एटलीस्ट वो समझ सकते हैं उनको अपना फैट कैसे कंट्रोल करना है। तो एक अच्छे टिप है हम सभी फीमेल्स के लिए कि अपना फैट कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। और यहाँ पे बात करेंगे, रुबीना जी हमारे साथ जुड़ी हैं सूरत से। जी रुबीना बताएं।
हाँ हेलो।
जी।
हाँ मेरी लड़की है पच्चीस छब्बीस साल की उसके सर के बहुत बाल सफ़ेद हो गए हैं।
जी।
आधे सर के बाल सफ़ेद हो गए और मैंने Doctor साहब का इलाज तो मेरा जोड़ों का दर्द है तो मैं उसका इलाज उनका करती हूँ तो फ़ायदा है मुझे इसीलिए मैं पूछ रही हूँ उनका इलाज बताओ।
जी। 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 दर्द में तो उनको आपके सारे जो भी आपने बताए हैं उपाय उससे काफ़ी फ़ायदा है, बट अपनी डॉटर के बारे में जानना चाहती हैं, आधे सिर के बाल बिल्कुल सफ़ेद हो गए हैं, क्या करें?
सर के बाल सफ़ेद हो जाना ये आजकल एक आम प्रॉब्लम हो गई है। ये एक तरीके से बहुत ज़्यादा Anxiety, टेंशन और एंगर, ये सब फायर इंक्रीज कर देता है अंदर, तो एक्सेस फायर जो है वो सर पे चढ़ता है।
जी। ओके। <laughs> जी।
तो उसके लिए उसको आप एक दो पॉइंट हम आपको ऐसे बताएं, बहुत अच्छे ध्यान से देखिएगा। एक पॉइंट यहाँ पर है, इसको आप दोनों हाथ में इस जगह पे मिडिल फिंगर में लगा करके रखें, तो इससे आप में आपके सर पे जो है ठंडक रहेगी।
जी। जी।
वही एक पॉइंट सीधे यहाँ पर मिडिल फिंगर में ही रहेगा, सामने भी ब्लैक कलर ये लगा करके रखें।
ओके।
और उसके साथ साथ आप अपने लेफ्ट थंब पे नेल के अराउंड चारों तरफ ब्लैक कलर लगा लें, सेम here ये।
जी। ओके।
तो आपके हेड रीजन में यदि कोई इन्फेक्शन हो रहा होगा, कोई एलर्जी हो रही होगी जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है, तो वो भी दूर हो जाएगा।
जी।
तो सब मिलाकर के एक तो नरिशमेंट का पॉइंट आपको दे दिया, एक हीट उसकी कम हो जाए तो आप देखेंगे धीरे धीरे, it will take time, दो से तीन महीने लगेंगे और आप करते रहेंगे तो बाल धीरे धीरे फिर से काले आने लगेंगे।
जी। बिल्कुल, और अगर सिर थोड़ा ठंडा रहेगा, दिमाग ठंडा रहेगा तो ऑब्वियस सी बात है एक्टिविटीज़ भी बहुत प्रॉपरली होंगी बिना किसी टेंशन के।
जी
बात करते हैं उमा जी हमारे साथ जुड़ी हैं देहरादून से। जी उमा, गुड आफ्टरनून, बताएं।
नमस्कार मैम, नमस्कार Doctor साहब।
जी नमस्कार।
नमस्कार।
एक तो मेरे को रूमेटिक आर्थराइटिस हुआ है जो कि 25 होता है, वो निकला है 110, टेस्ट कराया था।
जी। ओके।
और दूसरे रात को सोते हुए हाथ सुन हो जाते हैं दोनों, और बैठती हूँ तो थोड़ा रिलीफ लगता है, लेटने के बाद फिर सुन हो जाते हैं।
ओके। जी।
इन दो प्रॉब्लम्स का अगर
जी बिल्कुल।
देखिए, रूमेटाइड आर्थराइटिस है अगर, तो उसके लिए बहुत गौर से सब लोग देख लें जिनको भी रूमेटाइड आर्थराइटिस है, ये ट्रीटमेंट एग्जैक्ट जगह पर अगर ये लग जाता है तो आपको बहुत आराम आएगा। इसमें आप पहले ग्रीन कलर ले लें, लेफ्ट इंडेक्स फिंगर में ध्यान से देखिएगा इसको, ये ग्रीन कलर यहाँ लगेगा और राइट इंडेक्स फिंगर में ये ग्रीन कलर इस तरफ लगेगा।
जी।
उसके बाद येलो कलर ले लें, राइट में येलो कलर ये इस जगह पर लगेगा
जी।
और लेफ्ट में यहाँ पर। तो एक ये लेफ्ट का हो गया ग्रीन कलर, ये येलो कलर, और राइट में ये ग्रीन कलर, ये येलो कलर।
हाँ जी। जी। ग्रीन। ओके।
अगर आप सिर्फ ये दो दो डॉट्स दोनों उंगलियों पे लगाते रहे तो आप ये पाएंगे कि जैसे आज अभी आप लगाएंगे, एक दो घंटे के बाद आपको काफ़ी पेन सबसाइडेड मिलेगा और लगातार ये साल, डेढ़ साल, दो साल आपको करना पड़ेगा और ये क्योर हो जाएगा।
जी। बिल्कुल, लेकिन मेन चीज़ ये है कि प्रेशर पॉइंट्स में एक तो पॉइंट्स का ध्यान बहुत ज़रूरी है कि एग्जैक्टली आपके पॉइंट्स पे लग रहा हो, और दूसरे कलर कहीं भी कुछ और कलर्स ऐड ऑन ना कर दिए जाएं।
जी। जी बिल्कुल।
Fatigue की अगर हम बात करते हैं तो किस तरह से Fatigue को हम लोग प्रॉपरली क्योर कर सकते हैं, because कई बार होता है थकावट फील होती है बट वो पूरी तरह से नहीं होती, वो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में होती है। पैरों में जैसे उन्होंने बोला सुन्नपन रहता है, किसी के हाथों में दिक्कत रहती है, किसी के सिर्फ कहते हैं कि पूरा शोल्डर्स पेन करते हैं। तो are the different different points for them.
Yes, there are different points.
Ji.
देखिए, एक तो आपको जो जनरल ट्रीटमेंट है वो मैंने बता दिया कि एक यहाँ पर रेड डॉट लगा लें और यहाँ पर ब्लैक डॉट लगा लें और ये जो Fatigue है वो आपका ठीक रहेगा।
जी.
ये रेगुलर आपको करते रहना चाहिए अगर आप इससे सफ़र करते हैं।
जी. जी.
इसके साथ जैसे खासकर काफ मसल में पेन बहुत ज़्यादा होता है लोगों को, तो काफ मसल के पेन के दो Types होते हैं इसमें भी।
Okay. हाँ जी। जी।
एक ये कि कोई कहता है कि मेरे पैर खूब दबाओ और उसे बहुत आराम मिलता है पैर दबवाने से, तो काफ मसल पे जितना प्रेशर पड़ेगा उतने ही उनको आराम आता है।
जी। जी। बिल्कुल, और दूसरा क्या होता है, किस तरह से उन लोगों को रिलीफ मिलेगा, उसके बारे में हम बात करेंगे, लेकिन फिलहाल लेंगे यहाँ पर एक बहुत छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद बताएंगे कैसे दूसरे कारण को भी आप दूर कर सकते हैं अगर Fatigue की प्रॉब्लम्स आपकी बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में है। तो आप देखते रहिए कॉल फॉर केयर। अगर हमारी बॉडी एक्टिव नहीं है, हम कंटिन्यूअसली थकावट फील करते हैं, बहुत लेजीनेस फील करते हैं, तो बट ऑब्वियस सी बात है हम जितना भी काम करें, जितना भी अर्न करें, वो हमारे लिए वेस्ट है। Because just because of our letharginess, fatigue, हम ना हमारी फैमिली को टाइम दे पाएंगे, ना हम आउटिंग कर पाएंगे, ना हम अपनी लाइफ को प्रॉपरली एंजॉय कर पाएंगे। तो पहले तो हमेशा एक Positive एटीट्यूड के साथ कहीं पर भी अप्रोच करें कि if you are not well तो you have to be well. ठीक कैसे होना है ये आपके अपने ऊपर निर्भर करता है। गाइडलाइंस, स्टेप्स, कमांड्स हर कोई आपको देगा, लेकिन फॉलो करना, उसको इम्प्लीमेंट करना ये आपके अपने हाथ में भी और आपके अपने हित में भी है।
यहाँ पे Doctor मिश्रा हम जानना चाहेंगे, आपने बताया था ब्रेक में जाने से पहले काफ मसल्स के ऊपर कि दबाने की वजह से कई लोगों को आराम मिलता है, लेकिन जस्ट अपोजिट भी होता है, कुछ लोगों को आराम दबाने से और ज़्यादा दिक्कत फील होने लगती है, उनको पेन फील होता है, ऐसा क्यों?
बढ़ जाता है दर्द। जी। वो एक तो ये है किसी के एनर्जी एक्सेस हो जाए, एक्सेस यूज एक्सेस, तो ज़्यादा एनर्जी हो जाएगी तो वैसे ही पेन एनर्जी के एक्सेसिवनेस की वजह से होगा, तो आप टच करेंगे तो टच नहीं करने देगा।
Okay. ओके।
और एक होता है जो कहता है मेरे पैर पे खड़े हो जाओ, तो दोनों का अलग अलग ट्रीटमेंट है।
हाँ जी।
तो जिसको पैर दबवाने पे आराम मिलता है, और जब बच्चे भी छोटे बहुत थक जाते हैं कभी तो कहते हैं मेरा पैर दबाओ, तब उन्हें नींद आती है।
जी जी।
तो ऐसी स्थिति में आप सिर्फ अपने मिडल फिंगर में एक यहाँ पर रेड डॉट लगा लें, ये उनके लिए है जहाँ पैर दबवाते हैं लोग।
ओके। जी।
और ठीक इसी जगह पर अगर आप ब्लैक लगा दें तो ये उनके लिए हो जाएगा जो जिनको पैर दबाने की इच्छा नहीं होती, Just reverse.
ओके। Just reverse. Okay.
तो ये बहुत आसानी से ठीक हो जाएगा। जिस पैर में दर्द हो रहा हो उस पैर के उस हाथ के मिडिल फिंगर में लगा दें, दोनों में हो रहा है तो दोनों पे लगा दें।
जी। एग्जैक्टली। अब ऑप्शन आपके पास है कि आपको पैर दबवाने हैं या पैर बिना दबवाए भी आपका काम चल जाएगा। और यहाँ पे हम बात करते हैं, सरोज जी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। जी सरोज बताएं।
Hello good morning sir.
Hello
Hello.
Good morning.
जी।
हाँ good morning sir and good morning ma'am.
Good morning, बताएं।
सर मेरा एट इयर्स का बेटा है, उसको बेड वेटिंग की प्रॉब्लम है और मेरी खुद की प्रॉब्लम है कि मेरी डिस्क में प्रॉब्लम है L four and L five तो उसके लिए सर अगर बताएं तो बेटर और sinus problem also.
ओके। जी। Fine.
Okay thank you.
बेटे को बेड वेटिंग की प्रॉब्लम है, इनकी साइनस एंड ब्रेस्ट की प्रॉब्लम है, इनको क्या करना चाहिए?
देखिए बेड वेटिंग के लिए फिर से पहले ब्लैक ले लें और आप राइट हैंड में बच्चे के ये ब्लैक कलर इस तरीके से एक सर्कल बना दें बस।
जी। जी।
तो अगर आप ये ब्लैक रोज लगाएंगे उसको तो शाम दोपहर को लगा दीजिए, शाम तक लगा रहेगा, तो उसकी बेड वेटिंग की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी।
जी।
दूसरा जो आपकी डिस्क की प्रॉब्लम है, तो डिस्क की प्रॉब्लम के लिए सबसे अच्छा ये होता है कि आप पैर की उंगलियों को अच्छे से ट्विस्ट करा लें किसी से।
ओके।
तो ट्विस्ट करने का तरीका ये होगा, जैसे उंगलियों को कोई पकड़ करके इस तरीके से ट्विस्ट कर दे ऐसे, तो आप ये पाएंगे कि खास करके ये छोटी वाले में और इसमें इंडेक्स वाले में पैर में आपको दर्द ज़्यादा मिलेगा।
ओके। जी। जी।
तो इसी दोनों उंगलियों पे दोनों पाँव में आप इस पे मेथी की पट्टी बांध लें।
ओके।
तो मेथी की पट्टी इस तरीके से बनेगी, पेपर टेप पर मेथी के दाने चिपका करके और पैर की उंगली में पूरा इस तरीके से लपेट करके अच्छे से दबवाएं। और इसका तरीका दबाने का जैसे प्रेशर दबा करके छोड़ना इस तरीके से।
ओके। जी।
अगर आप बांध करके चलते हैं तो चलने में अपने आप ही दबता है। तो दिन में दो तीन घंटे में एक बार ज़रूर इस पर प्रेशर पड़वाएं आप, तो आपका जो डिस्क का प्रॉब्लम वो एकदम से चला जाएगा। और रही साइनस की बात, तो साइनस के लिए मैं पहले भी बता चुका हूँ कि तबला बजाना इज़ द बेस्ट ट्रीटमेंट.
जी। ओके।
तो ये जो टिप्स होते हैं, आपके टिप्स पे प्रेशर पड़ना चाहिए बस।
जी।
तो अगर आप टिप्स पे प्रेशर देते हैं, ऐसे ऐसे करके ठोकते हैं कहीं पर भी, तो वो आपको ठीक कर देगा।
जी। एग्जैक्टली, तबला बजाने से साइनस की प्रॉब्लम बिल्कुल दूर हो जाएगी।
जी
बहुत बड़ा एक काम नहीं है, she can easily do that.
Yes,
और यहाँ पर Fatigue के साथ साथ कई और प्रॉब्लम्स पे भी आपने डिस्कस किया और उसको बहुत प्रॉपरली गाइड किया। Thank you so much for being on the show. Thank you.
Thank you. नमस्कार दर्शकों।